तो हेलो एंड वेलकम अगें दोस्तों भाई साब सालार का ट्रेलर आ चुका है लेकिन यार इस ट्रेलर को देखकर ऐसा लगा नहीं कि हमने इस मूवी के लिए हम वेट जो कर रहे हैं मलब वह वाली वाई मैच नहीं हो पाई लाइक जब एनिमल आई थी एनिमल का ट्रेलर आय बेकार रेस्पॉंस दिया बहुत ही लेट इन्होंने आठ बच के आई थिंक पांच च्छे मिनट पे इन्होंने ट्रेलर निकाला है हिंदी का वेट कर रहा था मैं काफी लेकिन तैल्गू में जब मैं इस ट्रेलर को देखा तो मुझे उतना को समझ में नहीं लेकिन जब ड चाहनी में आप दो-चार वर्ड चेंज कर दे रहे हो लाइक उस टाइम पर जो सोने की खान वाली जगे थी अब वो साइद यहां पर खांसार का का काम कर रहा है खांसार खांडा के चीज ब्लैक एडम से सीधा रिलेट हो गई यह चीज दूसरा यार ट्रेलर बहुत इस फाइर फर्स्ट पार्ट में क्या क्या होने वाला है आई थिंक प्रसांत नी ने ट्रेलर में ही रिवील आउट कर दिया कि भाई सब आपको कहानी में क्या क्या मिलने वाला है दोस्ती का लब बॉन डिखाय जाएगा जबरदस तरीके से जिसमें प्रिथी विराज करेगा जब सत्ता प्लेटने की बात आएगी मलो सत्ता ये राजनेतिक वाला हिसाब किताब यही चीज हमें केजिएप में भी देखने को मिल रहा है वहां पर कैसे मलो सत्ता लेनी के लिए आपस में ही अंदुरूनी फूर चलती है देन उसके बाद यस वहां आ जाता है उन लेकिन डिप्लोमेस्टी का काम कौन कर रहा है यहां प्रिथि विराज सुकुमारर वह इस बंदे का जबर्दस फायदा उठाने वाला सीजफाइट 2 में क्या होने वाला यहां से क्लियर नजर आ रहा है आगे जाए कुछ अनबन होगी और इन दोनों में फूर पर जाएगी देन यह दोनों एक दूसरे के रैबल हो जाएंगे और एक दूसरे से बतला यही चीज हमें सायद देखने को मिलेगी सायद हो सकता है लेकिन ट्रेलर की बात करते हैं तो ट्रेलर में उतना दम नहीं देखने को मिला भई आप चाहें जितनी गाली देशों को दे ले ले न ल यही चीज इसमें भी कॉपी होते नजर आ रही है तो यार इसमें थोड़ा सा अलग हमें यही चीज हम सार में भी करना चाहते थी वही लंबी उची दिवारे ठीक हैं उन्होंने चूतिया काड़ दिया वेफेक्स का ढंका इस्तमाल करना आया नहीं होने उनकी स्टोरी पैटें भी सम्थिंग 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 सिमिलर यही आते नजर आ रही है भाई साब की वहा लड़ाई होगी आपस में सकता लेने के लिए वो जी साफ नजर आ रही है इसमें कि भाई लड़ाई यही होने वारे है आपस में फूट डलेगी वह सर्वियन आर्मी लेके आ रहे है वह रसियन आर्मी लेकर आ रहे है खतरनाक वैपन्स हमें देखने को मिलेंग यहाई होगी जो गेजियफ में भी इस्तमाल करा गया था डार्ग थी तो देखा जाए तो यार आपको केजियफ से थोड़ा और ऊपर निकालना था साइध परसांद निल के दिमाग से ना केजियफ यूनिवर्स जा नहीं रहा है बस बोला था कि हवाई इसमें केजियफ का कोई करेक रही है उन लोगों ने खांसार को एक ऐसा विला बना दिया फिर वहां से वो उसको फायदा भी उठा रहे होंगे और यही चीज उसी खांसार की जिगहें में हमें सक्ता में अलब टाइम टू टाइम उस सक्ता को हडपने वाली कहानी देखने को मिल रही है लेकिन परभास क एक्षन की बैट एक्षन में मोवी फाड है बहुत फाड है दमदार लेगी है परभास का जो एक्षन हमें देखने को मिला मलाव एक अलागी ही रौद रूप भाई हमें इसी परभास की जरुरत थी और यहां पर वो नीड ये बन्दा फुल फिल करते नजर आ रहा है वाई के आएगा अपने कंदे पर यही बन्दा इस मूवी को निकाल के लाएगा थाउजन क्रोन ठोक के मारेगी नहीं मारेगी उसके बारे में अलग वह अलग चीज है लेकिन सामने डंकी रिलीज हो रही है जिन्होंने भाई टीजर बहुत बहुत सॉलिड निकाला है फुल फ्र सालार का टेलर भाई दमदार लगा सबर्दस्त लगा आपको कैसा लगा नीचे कमल रख से जरू बता के जाए लेकिन परसांत नील से बाइगाट सिकायत है आपने कहीं ना कहीं ना चाहते हुए भी केजिए उनिवर्स का तड़का इसमें डाल ही दिया और वो हमें देखने आपको कैसा लगा नीचे कमल रख से जरू बता के जाना मिलता है लिए वीडियो में जाहिए